नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों रात के साढ़े नौ बज चुके हैं। डेली यहाँ पर हमारा UPSSSC PET exam के मॉक टेस्ट कराए जाते हैं और आज मैं लेकर आया हिंदी के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न और आप भी अपना स्कोर कमेंट करेंगे कि आपने 50 में से कितने किए हैं और जिस प्रकार से UPSSSC क्वेश्चन पूछता है उस प्रकार से हम आपको प्रैक्टिस कराएंगे और हम गारंटी देते हैं कि 50 में से चार पैंतालीस चालीस आप अच्छे से कर सकते हो एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न देखिए, यहाँ पर पूछा जा रहा है संकर शब्द किसे कहते हैं। तो भाई देखो, संकर शब्द क्या होता है, दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना। तो शब्द भी आपके कई प्रकार, तत्सम तद्भव देशज विदेशज, ठीक है, और संकर शब्द, इस प्रकार से ये सभी शब्द होते हैं। आगे हम सभी को देखते रहेंगे। दूसरा प्रश्न देखिए, सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर सही जवाब होगा आ। सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए आ प्रत्यय लगा देंगे तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, सुता हो जाएगा। और आपको पता है कि प्रत्यय शब्द के बाद में लगकर उसका अर्थ परिवर्तन करते हैं और उपसर्ग पहले लगते हैं। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है। बहुत बार ये प्रश्न आया हुआ है दोस्तों, नाक का बाल होना और मुहावरे संबंधित सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हम आपको कराते रहेंगे और डेली ये प्रैक्टिस आपकी जारी रहेगी। और अभी जो हमारा देश जिस भयानक परिस्थिति से गुजर रहा है और आप लोग से भी यहाँ पर निवेदन है कि आप घर बैठे तैयारी करिए, ठीक है। आ, जनता कर्फ्यू है, जो कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर सरकार हमारे लिए आपके लिए ही यहाँ पर कर रही है। तो एक मैसेज आप लोग के लिए, घर बैठे तैयारी करिए, आपकी तैयारियाँ कहीं बाधित नहीं होने वाली है। हम आपको डेली प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा रहे हैं, ऑनलाइन एजुकेशन के माध्यम से आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है दोस्तों अधिक प्रिय होना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अश्व का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों अश्व का जो पर्यायवाची शब्द है, पर्यायवाची भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो कटक, कटक क्या है, अश्व का पर्यायवाची नहीं है यहाँ पर, ठीक है। और कटक का अर्थ होता है राजा का शिविर या सैनिक छावनी। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है। जो एक स्थान पर टिक कर नहीं रह सकता रहता, वाक्य के लिए एक शब्द कौन सा है। तो दोस्तों अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, तो जो एक स्थान पर टिक कर नहीं रहता, आप लोग भी कमेंट करते रहिए, वो होता है दोस्तों यायावर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर दोस्तों सही हो जाएगा, यायावर। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। यह पंक्तियों के रचयिता कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से प्रश्न ऐसे मिलते रहते हैं आपको। तो दोस्तों सही जवाब option number B, Subhadra Kumari Chauhan. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, समास का अर्थ है। तो दोस्तों समास का अर्थ क्या होता है, ठीक है। अव्ययीभाव तत्पुरुष हम सब तो पढ़ते ही हैं, द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि कर्मधारय, लेकिन समास का अगर कोई एक अर्थ पूछे तो समास का मीन्स अर्थ क्या होता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो समास का अर्थ मतलब होता है संक्षेप, ठीक है।
और दो या दो से अधिक शब्द मिलकर किसी अन्य शब्द की रचना करते हैं, उसे समाप्त करते हैं। और जब एक नया शब्द बनता है आप सभी जानते हैं, तो यहाँ पर क्या हो गया, संक्षेप हो जाएगा। जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो उसके लिए एक शब्द आप लोग को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों जिसकी पूर्व से कोई आशा नहीं होती है उसको कहा जाता है अप्रत्याशित, कहते हैं, ठीक है। आप कहते हो ना मुझे कोई आशा नहीं थी, ये अप्रत्याशित जीत है मेरी और इसे, तो इस प्रकार से यहाँ कहा जाता है अप्रत्याशित। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखते हैं प्रमुख भाषाई कौशल के अंतर्गत इनमें कौन एक नहीं आता। अगर हम भाषा कौशल के अंतर्गत यहाँ पर देखें दोस्तों तो सुनना, बोलना, हंसना, लिखना। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सा, यहाँ पर हंसना नहीं होगा क्योंकि भाषा कौशल सुनना जरूरी है, बोलना है, लिखना है, ये सभी इसमें कौशल के अंतर्गत आते हैं। हिंदी दिवस मनाया जाता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार आपके एग्जाम में आते ही रहता है। हिंदी दिवस देखिए आपका यहाँ पर चौदह सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। चौदह सितंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को आपको पता है कि संविधान संविधान में यह राजभाषा के तौर पर शामिल की गई थी और अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, तीन सौ तिरालीस एक के तहत हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया है। काव्य शिक्षण का उद्देश्य है। अब दोस्तों देखिए काव्य पढ़ने से हमें क्या होता है, जो भी अनुभूति होती है, आनंद होता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ऐसा है कि शिक्षा का उद्देश्य मेन अगर पूछें तो रसानुभूति एवं आनंदभूति कराना, ठीक है। देखिए अब गद्य और पद्य दो चीज़ें हो, होती हैं, ठीक है। गद्य की बात करें तो आप नॉर्मल पढ़ते जाओ बहुत नीरस लगेगा, जहाँ पद्य हो गया, जहाँ काव्य की बात आ गई तो वहाँ पर आपको रसानुभूति आनंदभूति कराना होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है। निम्न में से किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों विशेषण क्या होता है आप सभी को पता होगा, संज्ञा एवं सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं। तो अभी यहाँ पर देखिए संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता क्या बता रहा है, क्या वो राम जाता है, सीताफल खाती है, मेरी गाय काली है, जल्दी उठना स्वास्थ्यवर्धक होता है। तो अभी आप यहाँ पर देखिए मेरी गाय कैसी है भाई, काली है। गाय सफ़ेद भी होती है, ठीक है, भूरी भी होती है, लेकिन यहाँ पर काली बोला गया है तो ये क्या है, विशेषता बता रहा है, ठीक है, गाय की विशेषता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद आपको बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एक जो विसर्ग संधि कार्य कर रही है और आपका ऑप्शन नंबर ए निहधन कपट यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है निम्न शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो अधिकरण कारक यहाँ पर देखिए, अगर हम यहाँ पर अधिकरण कारक की बात करें तो मे पर जहाँ पर आधार बताता ना, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए अपदान से अधिकरण मे पर जो आधार है, तो अभी आप यहाँ पर देखो आधार क्या है, यहाँ पर आधार बता रहा वाहनारूढ़, ठीक है, वाहन पर आरूढ़, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर एक करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। किस रस को रसराज कहा जाता है, बहुत ही बार ये प्रश्न आता रहता है। तो दोस्तों हिंदी में आपको ऐसे प्रश्न मिलेंगे और सभी प्रश्नों की हम आपको प्रैक्टिस कराएंगे। तो चैनल पर नए हैं तो रेड वाला बटन दबा लीजिए, लाल वाला बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद ऑल नोटिफिकेशन का आपको मैसेज दिखेगा, ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेंगे तो सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिले, मिलती रहेगी। और डेली साढ़े नौ बजे यहाँ पर आप लोग को मैं मॉक टेस्ट कराता हूँ। और अभी यहाँ कुछ ऐसा माहौल है कि प्रयागराज में देखिए लॉकडाउन किया गया है, तो यूपी के सब इन जिलों में पंद्रह जिलों में प्रयागराज भी है, तो मैं यहीं पे रहता हूँ। तो आप लोग को भी लाइव क्लासेस नहीं दे रहा हूँ, रिकॉर्डेड क्लासेस आप लोग को मिल रही हैं। आप लोग भी घर पे रहो, सहयोग करो और पढ़ते रहो, पढ़ाई आप लोग की जारी रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किस रस, रसरा, किस रस को रसराज कहा जाता है? श्रृंगार रस है भाई, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, घनानंद को किस युग का कवि माना जाता है, ठीक है। घनानंद की दोस्तों बात करें तो घनानंद देखिए रीतिकाल के कवि माने जाते हैं, ठीक है, रीतिकाल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी होगा, घनानंद रीतिकाल के कवि माने जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। देखिए यहाँ पर आशीर्वाद चार प्रकार से लिखा गया है, एक शुद्ध है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये वाला जो आशीर्वाद है ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर आपका ये सही है, आशीर्वाद इस तरीके से शुद्ध लिखा जाता है। को के को से किस कारक चिन्ह का बोध होता है? तो दोस्तों कारक आपके आठ प्रकार के होते हैं, ठीक है। इसमें से अगर हम देखें तो जो विभक्तियां हैं यहीं से आपके प्रश्न बनते हैं। तो कर्ता ने कर्म को, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कर्म कारक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, 168 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन का उपनाम है, इनके उपनाम से भाई प्रश्न बनते हैं, ये ध्यान रखिएगा। इनका उपनाम क्या है भाई? अज्ञेय है, और कभी-कभी अज्ञेय दे देता है तो इनका पूरा नाम पूछता है, तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय। बिहारी के प्रसिद्ध हैं भाई, बिहारी जी क्या लिखते थे, क्या कहते थे? तो बिहारी के जो दोस्तों जो प्रसिद्ध है वह क्या प्रसिद्ध है? दोहे प्रसिद्ध हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पुनर्जन्म शब्द का सही संधि विच्छेद आपको बताना है, पुनर्जन्म, ठीक है। चार ऑप्शन है आप सभी के सामने। तो यहाँ पर भी देखिए दोस्तों क्या है, ये विसर्ग संधि कार्य कर रही है और पुनः धन जन्म, ठीक है। तो जो भी इंपॉर्टेंट संधियाँ होती हैं सभी की प्रैक्टिस कराई जाएगी। आगे बढ़ते हैं, शोक किस रस का स्थायी भाव है, ठीक है। बहुत यहाँ पर अच्छा प्रश्न है, शोक किस रस का स्थायी भाव है, 172 सीरियल पर देखिए। तो शोक दोस्तों क्या है? करुण का है, ठीक है, करुण का है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, सूरदास ने किस भाषा में सूर सागर की रचना की है? तो दोस्तों देखिए सूरदास जी ने जिस भाषा में सूर सागर की रचना की है वह किस भाषा में की है भाई? वह ब्रज भाषा में की है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न है दोस्तों 174 पर देखिए आपसे कहा जा रहा है दोहा में कितनी मात्राएं होती हैं, ठीक है। तो छंद से भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा। तो दोस्तों देखिए दोहा में जो मात्राएं होती हैं इसमें देखिए क्या होता है, पहले और तीसरे चरण में क्या होता है, पहले चरण में तेरह तेरह होती है, ठीक है, और तीसरे, आ, पहले और तीसरे में आपका तेरह तेरह यानी कि जो विषम है, और चौथे, दूसरे और चौथे सम में ग्यारह ग्यारह। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो पहले चरण में तेरह होती हैं, दूसरे चरण में ग्यारह होते हैं। तेरह और ग्यारह अगर हम यहाँ पर जोड़ेंगे तो ये चौबीस है। तो दोहे में कितनी मात्राएं होती हैं? चौबीस होती हैं। और जस्ट इसका जो उल्टा होता है कि पहले चरण में ग्यारह ग्यारह, ठीक है, और पहले और तीसरे में, दूसरे और चौथे में तेरह तेरह, वह सोरठा होता है। दोहे का उल्टा सोरठा होता है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो, इस शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या है? तो दोस्तों जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ उसे कहा जाता है कुलीन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट है।
दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द बताइए। दाता का दोस्तों जो स्त्रीलिंग शब्द होता है भाई यहाँ पर क्या हो जाएगा, दात्री हो जाएगा ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लड़का पेड़ से गिरा में कारक बताना है। और भाई देखो यूपी डबल एस एग्जाम में बड़ा परिवर्तन तो ही है, बिना यूपी पीईटी पास किए आप आगे फॉर्म भी नहीं भर पाओगे। जिस प्रकार से टीचर बनने के लिए आपको यूपी टेट सी टेट पास करना पड़ता है बीएड के बाद, उसी प्रकार से पीईटी और इलेवेंथ आप कह सकते हो इंटरमीडिएट लेवल और ग्रेजुएशन लेवल की अलग पीईटी ऑर्गेनाइज कराई जाएगी। तो अभी आप लोग पढ़ते रहो, ध्यान से पढ़ते रहो, और जो भी ये अभी ये संकट की स्थिति है देश के साथ, जो कोरोना वायरस है उससे भी लड़ना है, घर बैठे पढ़ते रहिए। आगे जब स्कूल कॉलेज इंस्टीट्यूट खुलेंगे, जो भी चीज़ें होंगी आगे आपके एग्जामिनेशन जो भी पोस्टपोन कराए गए, आगे फिर जो भी यूपी डबल एस सी प्रक्रिया निभाएगा वो कर किया देखा जाएगा। लड़का पेड़ से गिरा में कौन सा कारक है? तो दोस्तों देखिए जहाँ पर कहीं, कहीं पर भी अलगाव का भाव होता ना, वहाँ पर क्या होता है, अपादान कारक होता है। हिमालय से गंगा गिर-, निकलती है, ठीक है, पेड़ों से पत्ते गिरते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लड़का पेड़ से गिरा, यहाँ पर अलगाव का भाव हो गया, तो इस प्रकार से ये अपादान हो गया। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पापी में कौन सा विशेषण है दोस्तों? पापी, देखिए पापी में क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पापी में क्या ऐसा गुण है, कहते हैं ना वो बहुत दुष्ट है, वो बहुत सज्जन है, इस प्रकार से यहाँ पर क्या है, ये गुणवाचक विशेषण है। नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कलकांति थी में कौन सा अलंकार है? ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अलंकारों से प्रश्न है। तो यहाँ पर देखो दोस्तों, देखिए सजल नीरद सी कलकांता कांति नवल सुंदर श्याम शरीर की, तो यहाँ पर एक प्रकार से उपमा दी जा रही है, उपमा अलंकार है। बीजक किसकी रचना है? बहुत बार आपसे एग्जाम में पूछा जाता है बीजक किसकी रचना है, तो दोस्तों बीजक कबीरदास जी की रचना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कपटी मित्र का जो सही मुहावरा बनेगा कहा जाएगा वो आस्तीन का सांप, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए इंद्रियों को जीतने वाले के जो एक शब्द कहा जाएगा उसे क्या कहा जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर डी जितेंद्रिय, ठीक है। पवन का संधि विच्छेद है, ठीक है। पवन में देखिए जो आपकी संधि लगेगी अयादि संधि लगेगी, और यहाँ पर देखिए अगर यहाँ पर जो संधि बताई जा रही है वह है आपका पोधन अन, अ औ आय आव का जो नियम होगा यहाँ पर लागू होगा अयादि संधि, ठीक है। पोधन अन यहाँ पर आपका सही हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, पुनर्जन्म का संधि विच्छेद है, ठीक है। पुनर्जन्म, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो पुनर्जन्म है इसका पुनः धन जन्म है, यहाँ पर आई थिंक ये पहले क्वेश्चन आ चुका है, फिर से रिपीटेड है, कोई बात नहीं। चलिए इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है, तो इत्यादि, तो इत्यादि में अगर दोस्तों हम यहाँ पर संधि देखें तो इसमें यहाँ पर संधि क्या बनेगी, इति धन आदि इत्यादि, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यण संधि कार्य कर रही है। अगला देखते हैं, नाक रगड़ना का क्या अर्थ है, मुहावरा है। नाक रगड़ना मतलब दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन देखिए दीनतापूर्वक प्रार्थना कर, करना होगा, या चापलूसी करना, इज्जत देना, या नाक में चोट लगना। सही जवाब है दोस्तों यहाँ पर ये कह सकते हैं दीनतापूर्वक प्रार्थना करना, नाक रगड़ना, ठीक है।
उन्मूलन का विलोम क्या होगा? तो उन्मूलन का दोस्तों विलोम होता है रोपण। और जितने भी मैं आप लोग को प्रश्न करा रहा हूँ सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखते जाइए। पूरी की पूरी प्लेलिस्ट क्रिएट है और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी कराई जा रही है, तो आप लोग पढ़ते रहो यार, बहुत अच्छा होगा। आप जब एग्जाम में बैठोगे तब आप देखना कि हाँ आपकी तैयारी कैसी थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी थी? तो दोस्तों महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने आदिकाल की जो संज्ञा दी थी वह दी थी आपकी बीजोपन काल, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा भाई? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। अतिसूदो स्नेह को मार्ग है किसकी पंक्ति है? तो दोस्तों देखिए ये रीतिकाल के कवि घनानंद है और ये इनकी कवि है अतिसूधो को, अतिसूधो स्नेह को मार्ग है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। कालिंदी का पर्यायवाची क्या है? तो दोस्तों जो कालिंदी का पर्यायवाची अगर हम यहाँ पर देखें तो कालिंदी मीन्स होता है आपका यमुना। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए यहाँ पर 191 सीरियल पर आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बड़े प्रश्न है, आई थिंक कई छात्रों को पता होगा, कई को नहीं पता होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक हरिवंश राय बच्चन जी माने जाते हैं। जी हाँ, अमिताभ बच्चन के पिताजी। और इन्होंने जो लिखा था क्या भूलूँ का क्या याद करूँ, ठीक है, इनकी प्रसिद्ध ये आत्मकथा है, ठीक है। तो ये आपका माना जाता है आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। आरंभ में ही विघ्न पड़ना किस मुहावरे का अर्थ है? कार्य के आरंभ में ही विघ्न पड़ना, दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें तो क्या होगा भाई? सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? सही जवाब है दोस्तों शमशेर बहादुर सिंह जी को कवियों का कवि कहा जाता है। 193 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचनाकार की पंक्तियां हैं? तो दोस्तों यहाँ पर ये जो सही जवाब है ये आपका है option number B Kabir Das ji का, ठीक है। कबीर दास जी की ये रचना है, तुलसीदास जी के नहीं है भाई। आगे बढ़ते हैं, हिंदी का पहला पत्र बताइए, हिंदी का जो पहला पत्र है वह क्या है? तो दोस्तों हिंदी का जो पहला पत्र है वह है उदंड मार्तंड, ठीक है, उदंत मार्तंड। आगे बढ़ते हैं, चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? तो दोस्तों चिंतामणि अगर हम देखें तो ये किनका है भाई? रामचंद्र शुक्ल जी का है। ऑप्शन नंबर क्या है? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, यहाँ से प्रश्न आते हैं। और काशी नागरी प्रचारणी सभा की जो स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रेम सागर किसकी रचना है? तो दोस्तों प्रेम सागर की अगर हम बात करें यहाँ पर देखिए तो ये लल्लू लाल जी की रचना है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा कितने भेद होते हैं? तो भाई देखो, संज्ञा व्युत्पत्ति के आधार पर और अर्थ के आधार पर, दो आधार पर बांटा गया है। व्युत्पत्ति के आधार पर देखें तो तीन होती है, और यही अगर आपसे अर्थ के आधार पर पूछा जाता तब आप पांच लगाते, ठीक है। व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, पदार्थवाचक और समूहवाचक, ठीक है। और ये व्युत्पत्ति के आधार पर रूढ़ हो गया आपका, देखिए रूढ़ हो गया, यौगिक हो गया, योग रूढ़ हो गया, इस प्रकार से आपका ये होता है। चलिए आखिरी प्रश्न देखते हैं, पचासवां प्रश्न इस सीरीज का है, ठीक है। हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? तो दोस्तों देखिए, हिंदी के शब्दों का जो लिंग निर्धारण होता है वह क्या होता है? क्रिया के आधार पर होता है। ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, क्रिया के आधार पर होता है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर देखें पुल्लिंग देखें तो जैसे मैं खा रहा हूँ, स्त्रीलिंग देखेंगे तो मैं खा रही हूँ, तो यहाँ पर क्या है, लिंग निर्धारण क्रिया के आधार पर होता है। तो दोस्तों ये थे top fifty full mock test Hindi का, आपने कितने सही किए नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और डेली आप लोग को वीडियो मिलती रहेगी। और हम सबको मिलकर इस आ, कह सकते हैं कि जो संकट की स्थिति है निपटना है। जो भी सरकार कर रही है हमारे आपके लिए कर रही है, सहयोग करिए, घर बैठे पढ़ते रहिए। और आप सभी को यहाँ पर चीज़ें प्रोवाइड कराई जा रही हैं, और मेरे Telegram चैनल पे और ग्रुप में आप ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर जो भी पॉसिबल पीडीएफ होते हैं हम जल्दी शेयर कर देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। विदेश आपको बहुत बहुत धन्यवाद।